हेलो दोस्तों, मेरा नाम Mann Singh है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं MK blog. तो दोस्तों आप सब कैसे हैं? I hope कि सब ठीक ठाक होंगे, आपका परिवार बिल्कुल ठीक ठाक होगा। दोस्तों मैं काफ़ी टाइम के बाद वीडियो डाल रहा हूँ। मैंने मैक्सिमम मुझे लगता है मेरे को 10 या 12 दिन हो गए होंगे वीडियो डाले हुए, क्योंकि मेरा जो पीसी है वो ख़राब हो चुका था, अभी ठीक हुआ है, जिसकी वजह से जो एडिटिंग होनी है इस वीडियोस की वो पीसी पर ही होनी है और जब तक वो ठीक नहीं हो तब तक एडिटिंग नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी मेरा पीसी बिल्कुल ठीक हो चुका है, तो मैं अभी आपके पास एक नए देश की अपडेट आपके सामने लेकर आया हूं। दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, तभी आप लोगों को पता लग पाएगा कि जिस देश की ये वीडियो बनी है वहाँ पर जाने का तरीका क्या है, कैसे हमने जाना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट हम लोगों को कंपलसरी हैं। क्योंकि आप लोगों को पता है कि कोविड-19 के बाद या कोविड-19 जो अभी स्थिति चल रही है उसके हिसाब से जिस देश ने अभी वीज़े खोले हैं उस देश में कौन कौन से कोविड-19 के सर्टिफिकेट उन्होंने मांगे हैं, कौन कौन से नहीं मांगे हैं। तो दोस्तों जो देश की मैं बात कर रहा हूं उस देश का नाम है ओमान। ओमान ने कोविड-19 के सेकंड वेव के समय इंडिया को बैन कर दिया था टेम्परेरी बेस पे, क्योंकि सेकंड वेव इंडिया में काफ़ी फैल चुका था और इसकी वजह से ओमान क्या बहुत सारे देशों ने हमारे इंडिया को बैन कर दिया था। इसकी लिए जो हमारे इंडिया के जो वर्कर थे, जो फॉरेन कंट्री में वर्क करते हैं, वो जाना चाहते थे तो मगर वो जा नहीं पा रहे थे। मगर क्या कि धीरे धीरे सभी देश अपने बॉर्डर खोलते जा रहे हैं, जिसमें ओमान ने भी अभी बॉर्डर खोल दिया है। मैक्सिमम सभी वीज़ा आप ले सकते हैं, वर्क वीज़ा ले सकते हैं, टूरिस्ट वीज़ा ले सकते हैं, ऑन अराइवल वीज़ा ले सकते हैं, रेजिडेंस वीज़ा ले सकते हैं आप। और जो ओमान के नागरिक कोविड-19 के सेकेंड वेव की वजह से दूसरे देशों में फंस गए थे, खास करके इंडिया में आए हुए थे, वो फंस गए थे, वो भी अभी वापस ओमान में जा सकते हैं। तो दोस्तों ओमान ने बोला है कि अभी हम इंडिया के लिए प्रॉपर वीज़ा खोल देंगे, हमको वर्कर भी चाहिए वहाँ पे, जो वहाँ पर ट्रांसपोर्ट हैं उनको चलाने के लिए हम लोगों को फॉरेन के वर्कर की उनको ज़रूरत है और वो अभी वीज़ा प्रॉपर खोल रहे हैं। और इसकी जो डेट है वो 1 सितंबर से दोपहर के 12 बजे के बाद वो वीज़े को ओपन कर देंगे। कोई जा सकता है, कोई भी वहाँ से आ सकता है। दोस्तों कुछ फॉर्मेलिटी है ओमान की कि या तो जो वहाँ पर जो वीज़ा धारक है वो ओमान में आ रहा है, उसके दोनों डोज लगे होने चाहिए और कोविशील्ड के जो डोज हैं वो WHO से प्रमाणित वो ही लगे होने चाहिए, क्योंकि सारे देशों ने कोविशील्ड के ही अपने परमिशन दी है कि यही जो डोज हैं वो लगे होने चाहिए, वो हमारे देश में आ सकते हैं। वैसे आप इनकी वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं, कोविशील्ड या और कोई डोज जो हैं वो लगा के आप ओमान में जा सकते हैं कि नहीं जा सकते हैं। मेरे हिसाब से कोविशील्ड है, आप कोविशील्ड के इंजेक्शन इंडिया में लग रहे हैं तो आप वो पहले लगवा लीजिए, दोनों डोज लगने ज़रूरी हैं और उसके बाद ही आप ओमान में जा सकते हैं। मगर ओमान ने ये बोला है कि अगर आपके कोविशील्ड के इंजेक्शन नहीं लगे हैं और आप ओमान में आना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको कम से कम 48 से लेकर 96 घंटे के बीच में जो PCR test होता है कोविड का, वो होना कंपलसरी है। आप यहाँ से ओमान में जा रहे हैं कोविड टेस्ट करवा के, मगर वहाँ पर जाने के बाद आपको कम से कम 10 से लेकर 14 दिन का क्वारंटाइन होना पड़ेगा अपने खर्चे के ऊपर। ओमान ने सीधा तौर से बोला है, जिन्होंने इंजेक्शन नहीं लगवाए हैं, वैक्सीन नहीं लिया, अगर वो कोविड PCR test लेकर हमारे देश में आ रहे हैं तो उनको हम लोग ट्रैक करने के लिए एक ब्रेसलेट पहनाएंगे जो कि 14 दिन उनके हाथ में या उनके किसी भी अंग में लगी रहेगी और वो ट्रैक होते रहेंगे, क्योंकि हर एक पर्सन किसी बंदे के पास नहीं जा सकता है, तो वो कहीं बाहर ना निकल जाए या कहीं घूमने के लिए मार्केट में ना निकल जाए, इसलिए उन्होंने पूरा प्रतिबंध लगा दिया। 10-14 दिन आपको एक ही रूम में रहना पड़ेगा। और उसके बाद अगर आप यहाँ से किसी जल्दीबाजी में PCR test करवा के नहीं जा पा रहे हैं तो आप ओमान में ही अपना PCR test करवाना चाहते हैं तो आपको अपने खर्चे पर जो वहाँ पर लागत लगेगी ओमान के करेंसी के अनुसार, तो आपको वहाँ पर पे करना पड़ेगा, फिर आपको वहाँ पर PCR test देना ही पड़ेगा। तो दोस्तों ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, ये ध्यान रख लीजिए। मेरे हिसाब से आप लोग PCR test के चक्कर में मत पड़िए। देखो PCR test तो करवाना ही पड़ेगा, मगर आप कोविशील्ड के वैक्सीन के इंजेक्शन जरूर लगवाएं। 2 डोज पक्का लगवा के रखें, जिसकी जो है, जैसे आपने आज पहला डोज लगवाया है तो 84 डेज़ के बाद सेकंड डोज लगता है, तो आप अपने टाइम से पहले ये जो दोनों डोज हैं वो लगवा लीजिए। तो दोस्तों जैसे ही आपका सेकंड डोज लगता है 84 डेज़ के बाद, तो जिस दिन आपका एक सेकंड डोज लगे उसके 14 डेज़ में कि 14 दिन के बाद आप वीज़ा अप्लाई कीजिए, मैं वहाँ से जा सकते हैं आप, क्योंकि 14 दिन आपको अपने देश में रहना पड़ेगा सेकंड डोज लगवाने के बाद। फिर आप एक PCR test करवाइए, फिर आप ओमान में आराम से जा सकते हैं। जितने भी आप कोविड के टेस्ट हैं और जितने भी आपके PCR test हैं उन पर QR code होना कंपलसरी है। आप उन सर्टिफिकेटों को उनकी जो ऐप है तारासूद, उन पे लोड कीजिए। लोड करने के बाद फिर आप यहाँ से फ्लाई कीजिए। जब तक आप वहाँ पहुँचोगे, जब तक वो वहाँ पर अप्रूवल आप लोगों को मिल जाएगी, आप आराम से जा सकते हैं। जिन्होंने वैक्सीन ली है, जिन्होंने वैक्सीन नहीं ली है और यहाँ से PCR test करवा के जा रहे हैं तो उनको वहाँ पर निर्धारित उनकी तरफ से जो सिलेक्टेड क्वारंटाइन के जो होम है वहाँ पर आपको क्वारंटाइन होना पड़ेगा। मैं आप लोगों को पहले बता दिया, आपको एक ब्रेसलेट पहना जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स, वहाँ आपको ट्रैक करते रहेंगे 14 दिन तक। फिर उसके बाद आपका वहाँ पर PCR test होगा दोबारा से, आप नेगेटिव पा जाते हो तो आप ओमान में जा सकते हैं। तो दोस्तों ओमान में आप जॉब लेना चाहते हैं तो इसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप गूगल पे जाइए, गूगल पे लिखिए ओमान जॉब, आपके सामने ओमान में जितने भी वहाँ की जो वेबसाइट्स हैं, जो जॉब देने वाली वेबसाइट्स हैं, वो आपके सामने ओपन हो जाएंगी। फिर वहाँ पर आप जिस ट्रेड में आप माहिर हो, कारपेंटर, प्लम्बर, ड्राइवरिंग या और किसी ट्रेड में आप माहिर हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, वकील हो, या आप फॉरेन में या ओमान में काम करना चाहते हैं, उस हिसाब से आप उनकी वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करवाइए। रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री है और वहाँ पर जैसे ही सर्च बॉक्स में आप अपना ट्रेड डालोगे तो उसके हिसाब से वहाँ पर वैकेंसीज ओपन हो जाएंगी। वैकेंसीज़ के डेट ज़रूर चेक करें, लेटेस्ट वैकेंसी हो, अगर आपकी ट्रेड की वैकेंसीज हो, आप उनकी इंडस्ट्रीज़ में अपना रिज्यूम सेंड कीजिए। रिज्यूम प्रॉपर इंटरनेशनल बना होना चाहिए। बहुत आसान है, आप गूगल पर जाकर सर्च करके देख सकते हैं, आपको पता लग जाएगा इंटरनेशनल रिज्यूम कैसे तैयार किया जाता है। खास करके ओमान में जो रिज्यूम चलता है उसके फॉर्मेट आपको ओमान से ही, गूगल से ही मिल जाएंगी। आप उस हिसाब से रिज्यूम तैयार कीजिए, कंपनी में रिज्यूम को सेंड कीजिए। उसके हिसाब से अगर कंपनी को लगेगा कि आप मेरी कंपनी में काम कर सकते हैं तो कंपनी आपको जॉब ऑफर लेटर सेंड करेगी। उसके हिसाब से आप लोगों को अपना free of cost visa apply करके, फ्री ऑफ कॉस्ट, कई बार कंपनियां क्या करती हैं कि जो वर्कर है उसको टिकट भी फ्री देती हैं। तो दोस्तों ये एक तरीका है वहाँ पर जाने का, आसान और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप वहाँ पर जा सकते हैं। दूसरा तरीका है एजेंट के थ्रू जाना, वहाँ पर आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पर जॉब खरीदी जाती है। जैसे हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, कहीं किसी कंपनी में जॉब लेने के लिए हम जॉब जो ऑफिस है वहाँ पर जाते हैं, वहाँ पर हमसे रजिस्ट्रेशन फ़ीस भरी जाती है और प्लस हम लोगों से कुछ चार्ज किया जाता है। ऐसे ही एजेंट्स का चार्जेस होता है, वो आपको पे करना पड़ेगा। अगर आप एजेंट का चार्जेस पे नहीं कर सकते हैं तो आप खुद ट्राई मारिए, आप लोगों को ज़रूर जॉब मिलेगी। दोस्तों एक ओमान की एक अपडेट थी, आपको कैसी लगी मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकॉन के बटन को जरूर प्रेस करना, लाइक कर देना, शेयर भी कर देना। दोस्तों अभी मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ, मेरी तरफ से आप लोगों को प्यार भरी सत श्री अकाल, जय हिंद।